हाई दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे नेट्फ्लिक्स पर रिलीज हो एक नया शो जिसका नाम है अवे यह अभी फिलाल सीजन वन है जिसमें आपको टोटल दस एपिसोड डेकने मिलते हैं जिसके हर एक एपिसोड अल्मोस्ट एक घंटेक है कि यह सीरीज की कहानी शुरू करेंगे लेकिन कहानी में ट्विस्ट आव आता है जब मून में लैंड करने से पहले इनके साथ एक ऐसा इंसिडेंट होता जिसके बात एमा के हाफ क्रू मेंबर्स इसके खिलाफ हो जाते हैं अब इसके बात क्या कुछ होता है यह सब कुछ जाडने के लिए आपको देखनी परसंट है जो इस सीरीज फोकस करती है फैमली एमोशन पर आप कह सकते हैं फैमली ड्रामा पर कि जब कोई ऐस्टरोन इस तरीके के मिशन पर जाता है जहां पर उसको सालों लग जाएंगे स्पेस में तो इस दौरान उसकी फैमिली उसके बीना कैसे रहती और वह एस्टरोन लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को वह एस्टरोन बैलेंस करता है और यहां तक पहुचने के लिए उस एस्टरोन ने कितनी जादा महिनत कि कितनी जादा सेक्रिफाइस किया बेसिली इन सारी चीजों पर यह पुरा शोव फोकस करता है लेकिन सुनने में एक कहानी बहुत आप लोग सोचे लोगे इस सीरीज को लेकर इतना जादा हार्श क्यों हो तो वह यह के भले राइटर ने कुछ अलग सोचके सीरीज को लिखा लेकिन ऐसा तो लिखता कि ओडियंस इस सीरीज को कंटीनू देख सके और फेस एडवेंशर तो छोड़ी दोगा कि कि वहां पर तो हमें कुछ भी twisted turns और कुछ भी ऐसी चीज देखने को नहीं मिलते हैं जो आप लोग देखके वाँ ऐसा कुछ बोली नहीं सकते हैं लेकिन जो family drama चल रहा है वहां पर भी चीजे मतलब नॉर्मल ही चल रही है मतलब कुछ वहां पर ऐसी चीज नहीं हो रही है जो मतलब हाला कि Emma के husband के जो चीज होती है वो आपको थोड़ी दर के लिए को सोचने पर मजबूर करती है लेकिन उसके बाद जो चीजे चल रही है वो एक मुझे सरत है कि mostly लोगों के life में इसी तरीकी situation होती है तो इसमें नया कुछ भी ने था लेकिन हां यहां पर एक चीज राइट एक लिमिट अच्छे लगते है अगर वह ओर दी टॉप हो जाते है वह आपको हजब होती नहीं और वह ऐसे कुछ इस सीरीज में भी होता है उसके लाँ बात करें करें के लिए लेकिन इतना भी डीटेल में नहीं बता है जितना हम लोगों को जानना चीए और एमा के लाओ उनके बार में इस सीरीज ज्यादा इनों फोकस करती है तो इस वज़े से करेक्टर डेवलॉप्मेंट मैं बोलूँगा इस सीरीज का ओके है जादा बैस्ट नहीं है अब बात करेंगे तो अगर कोई सीरीज आप नेट्फिक्स पे देख रहो तो एक चीसकी तो गैरेंटी क इसके सेनवटाग्राफिक टॉप नौच की होती है और इस शो की भी बहुत जबर दसते है और आप वी एफेक्स की बात करेंगों तो वी एफेक्स मुझे अच्छा लगे लेकिन अगर आप स्पेस की बहुत सारी मुविस अल्रडी देख चुके है जैसे ग्रेविटी या त तो यह सीरीज इतना था इंपेक्ट आपको नहीं फील कराती है इतने स्पेस के अच्छे व्यूज देखने को मिलते हैं हलाकि जिस तरह की से उन्होंने मून बताया है वहाँ पर चीज़े काफी कुछ मुझे अच्छी लग रही ते लिए फील कुछ मिसिंग लग रहा था अगर शो की BJM की बात करें तो मुझे ओक्य लगा और अगर एक्टर के परफ़र्मस की बात करा तो सभी एक्टर का मुझे डीसेंट लगा कि इसका भी आउस्ट्रेंडिन परफ़र्मस मुझे यहां पर मैसूस नहीं हो रहा था अब बात करेंगे शो के कुछ नेगिटीव तो सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट यह है कि डिरेक्टर ने खिचडी बनाया है वह खिचडी पक ही लेकिन इतनी ज्यादा पक गई कि वह खाने का मज़ा बिल्कुल खतम हो गया उसके लाई शो कि जो एपिसोड की लेंथ है वह ज़रूरत से जाधा है मेरे इसाफ से सिफ चालिस मिनिट के अगर आठ एपिसोड होते फिर भी यह सीरीज अच्छी होती मैं सीरीज को रेडिन दूंगा 1.5 आउट ओफ है मेरे इसाफ से तो यह स्लो बर्न है जो आपको नहीं देखना चाहिए लेकिन यह सी मेरा परसनल ओपीनियन है अब बात करेंगे पैरेंडल गा इंग्वेज में है बिंदास देखना और अगर आपने अल्रीडी देख चुके तो आपका ओपीनेंच जरूर शेर करना तो मैं मिलूंगा नेक्स वीडियो में तिल देन वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और आपकी क्या राय है मेरे चैनल को लेकर उते बारे में भ बाइ